नमस्कार, मैं संजीव श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का DRISHTI ias के इस यूट्यूब चैनल में। DRISHTI ias यूट्यूब चैनल के माध्यम से विद्यार्थियों को सजग साथ ही साथ और ज़्यादा ऊर्जावान बनाने का प्रयास कर रही है। इस प्रक्रिया में हम प्रश्नों के ट्रेंड के एक विश्लेषण के साथ रणनीति बनाकर आप तक संप्रेषित करते हैं। इसी प्रक्रिया में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो सिलेबस का एक मूल्यांकन है प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा का, साथ ही साथ जो प्रारंभिक परीक्षा में आए हुए प्रश्न हैं उनका सिलसिलेवार ढंग से एक विश्लेषण उत्तर के साथ आप तक पहुंचाया जाता है ताकि आप एक बेहतर रणनीति का निर्माण भी कर सकें। जैसे सिलेबस तो अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का लगभग UPPSC के जैसा ही है, केवल उसमें विशेष प्रकार से उत्तर प्रदेश का भूगोल या उत्तर प्रदेश का इतिहास या जो कार्यक्रम है आर्थिक सामाजिक वो शामिल होते हैं। परंतु प्रश्नों के ट्रेंड से यह समझ में आता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में अब किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं या उसी आधार पर विद्यार्थी अपने रणनीति का निर्माण करें। साथ ही साथ जिस प्रकार के प्रश्न आए हैं वहां तक अर्थात प्रश्नों तक विद्यार्थियों की पहुंच कैसे आसानी से सुनिश्चित हो, यही प्रयास है टीम DRISHTI का। इस प्रक्रिया में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2019 में जो परीक्षा ली थी प्रारंभिक परीक्षा, उसके प्रश्नों में अर्थात उसके कुल प्रश्नों को जो 40 प्रश्न थे भूगोल और पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी से, उसको 4 क्रमिक वीडियोज़ में बांट करके हमने प्रस्तुत किया था। तो इसके पहले 3 वीडियोस 2019 के प्रारंभिक परीक्षा के लिए आपको मिल चुके हैं। ये चौथा वीडियो है अर्थात पार्ट 4 या पार्ट डी। इसमें भी कुल 10 प्रश्न होंगे और दसों प्रश्न में फिर से यही प्रयास होगा कि आप केवल प्रश्न के उत्तर को न देखें, क्योंकि उत्तर आपको परीक्षा होने के बाद कहीं से भी मिल जाता है। आखिर ये प्रश्न के स्रोत या फिर ये प्रश्न जो आए हैं, इसी प्रकार के आगे जब प्रश्न आएंगे तो कैसे आप उनको सॉल्व कर पाएंगे, इस प्रक्रिया को भी आप तक पहुंचाना हमारा उद्देश्य है। ओवरऑल स्मार्ट वर्क या थिंक विदाउट इंक की जो प्रक्रिया है, इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से DRISHTI ias आप तक संप्रेषित करती है, कम्युनिकेट करती है। चलते हैं हम लोग पार्ट 4 अर्थात 2019 उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रारंभिक परीक्षा का पार्ट 4 या पार्ट डी वीडियो की ओर। देखते हैं प्रश्नों को और समझते हैं इसको ट्रेंड को। इस चौथे वीडियो का तो ये पहला प्रश्न है, परंतु वैसे ये प्रश्न है थर्टी फर्स्ट, because ये पार्ट डी या चौथा वीडियो है। ठीक है, प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा एल्बिडो से संबंधित है। तो सबसे पहले मैं हमेशा विद्यार्थियों को कहता हूं कि आप कुछ प्रश्न कीजिए। प्रश्न का मतलब होता है क्यों लगाइए, जैसे एल्बिडो क्यों या क्या है, यहाँ पे क्या होगा ज़्यादा बेहतर होगा। एल्बिडो क्या है, सबसे पहले एल्बिडो क्या है को समझने की प्रक्रिया में, जैसे अगर सपोज करें हम लोग, ये पृथ्वी हमारी है, ये उसका वायुमंडल है यानी गैसीय आवरण, और यहाँ पे सूर्य महोदय हैं, तो सूर्य से जो लघु तरंगे पृथ्वी की ओर जा रही है और जो दीर्घ तरंगे पृथ्वी से वापस लौट रही है, तो ये आपको पता होगा, नहीं तो मैं बता रहा हूं कि वायुमंडल को गर्म करने का मूल कार्य ये दीर्घ तरंगे अर्थात जो लौटने वाली तरंगे हैं ये करती हैं। अब ये ऊष्मा बजट की प्रक्रिया संबंधित है, अर्थात वायुमंडल को गर्म करने में इनकी भूमिका ही महत्वपूर्ण है, वायुमंडल को गर्म करने में। लेकिन यदि आप ऊष्मा बजट को बेहतर प्रकार से या उसके प्रासंगिकता के साथ पढ़ेंगे तो ऊष्मा बजट की इस प्रक्रिया में फिर लौटने वाले किरणों को या तरंगों को, जिसे दीर्घ तरंग कहते हैं, लॉन्ग वेव्स, उसको फिर दो भागों में बांटा जाता है। कैसे? यानी वे तरंगें, मैं दो कलर लेता हूं यहां पे, एक वे तरंगे हैं जो लौटती हैं परंतु वायुमंडल को बिना गर्म किए, बिना गर्म किए वापस चली जाती हैं, वापस चली जाती हैं। और एक जो गर्म करके वापस जाती हैं या गर्म करती हुई वापस जाती, वापस हो जाना ही है। बेसिकली भूमंडलीय तापन की प्रक्रिया भी इससे संबंधित है। जैसे अगर मान लीजिए हम 100 मान लें, औसतन 100, यानी 100 किरणें, सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आई तो लौटना भी 100 ही होगा, ठीक है। पृथ्वी पर आई तो लौटेंगे भी 100, लौटेंगे भी 100, और यही होगा ऊष्मा बजट का संतुलन। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें 65% वायुमंडल को गर्म करती हैं, वायुमंडल को गर्म करती हैं, और रेस्ट 35% बिना गर्म किए वापस जाती हैं, बिना गर्म किए वापस जाती हैं, ठीक है। तो और यह संतुलन भी है, यानी आप ध्यान रखिएगा अगर इस क्वेश्चन को ऐसे किया जाए कि जो पृथ्वी का वायुमंडलीय तापमान है या क्षोभमंडल में सतह के निकट या वायुमंडलीय तापमान है या क्षोभमंडलीय तापमान है, वो लौटने वाले कुल ऊर्जा के किरणों के कितने परसेंट से संबंधित है, तो वो हो जाएगा 65%, क्योंकि ये 65% ही वायुमंडल में ऊष्मा प्रदान करती हैं। रेस्ट जो 35% है, 35%, वो बिना ऊष्मा प्रदान किए ब्रह्मांड को वापस चली जाती है। क्लियर हो गया? और इसी 35% को हम कहते हैं एल्बिडो, यही है एल्बिडो, अर्थात ऊष्मा की वे तरंगें, एल्बिडो ये कभी आपको इधर से लिखा मिलेगा। उष्मा की वे तरंगें जो वायुमंडल को लौटने वाली, ना कि आने वाली, यानी परावर्तित, ठीक है, उष्मा की वे तरंगें जो भूपृष्ठ या वायुमंडल के किसी कण से या गैस से परावर्तित होकर लौट जाती हैं परंतु वायुमंडल को गर्म नहीं करती, उनको हम कहते हैं एल्बिडो। ठीक है, और पूछा जा रहा है एल्बिडो संबंधित है तो संचार शक्ति यानी ट्रांसमिटिंग पावर ये बिल्कुल नहीं होगा। अब्जॉर्बिंग पावर, अब्जॉर्बिंग पावर तो ये पैंसठ परसेंट वाला है, ये भी नहीं होगा। इमिसिव पावर ये भी नहीं होगा। रिफ्लेक्टिंग पावर यानी ये वापसी से संबंधित है, वापसी से संबंधित है डी, यानी रिफ्लेक्टिंग पावर। बट इसमें और ज्यादा अगर स्पष्टता रखें तो without providing any warmness to the environment specially troposphere अर्थात क्षोभ मंडल। ठीक है, तो अगर आप ऐसे पढ़ते, अब देखो अगर ये पैंसठ परसेंट लौटता है गर्म करता हुआ, इसी में से एक परसेंट को हमने रख लिया तो यही एक परसेंट उष्मा को बढ़ा देगा और यही है ग्लोबल वार्मिंग अर्थात भूमंडलीय तापन। तो आपको यह भी समझ में आने लगा होगा, है ना। तो इसका उत्तर होगा वापसी की शक्ति अर्थात रिफ्लेक्टिंग पावर। और एल्बिडो की अगर सरलतम परिभाषा हम बनाएँ तो सूर्य की वे किरणें जो लघु तरंगों के तौर पे वायुमंडल में प्रवेश कर विविध स्तरों से, गैसों से या पृथ्वी के भूपृष्ठ से टकराकर वापस लौटती हैं, वापस लौटने वाली किरणें अर्थात जो दीर्घ तरंगे लॉन्ग वेव्स हैं, वही पृथ्वी के वायुमंडल को गर्म करती हैं, जिसे हम वायुमंडलीय तापमान कहते हैं। वो दो पार्ट में या दो भागों में बटे होते हैं। एक वे जो वायुमंडल को गर्म करती हुई लौटती हैं वो कुल का पैंसठ परसेंट हैं, और एक वे जो बिना वायुमंडल को गर्म किए वापस जाती हैं वो कुल का पैंतीस परसेंट हैं। जो बिना गर्म किए वापस जाती हैं उन्हीं को कहते हैं एल्बिडो, अर्थात वो थर्टी फाइव परसेंट। तो that is concern with the reflecting power, है ना। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो अगला प्रश्न है, गहरी कार्बन वेधशाला डीसीओ के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? यह वैश्विक अनुसंधान कार्यक्रम पृथ्वी पर कार्बन की भूमिका को आगे बढ़ाने के लिए है या गहरी माइक्रोबियल पारिस्थितिकी तंत्र के क्षेत्रीय अवलोकन के लिए है? थोड़ा इसको इंग्लिश में भी पढ़ लिया जाए। With reference to deep carbon observatory, deep carbon observatory, observatory D C O, which of the following statements is or are correct? It is global research program to outreach role of carbon on earth. Outreach role of carbon on earth, right? Second, it conducts field observations of deep microbial ecosystem. देखो, सबसे पहले हम हिंदी वाले पे चलते हैं। हम जब ओजोन लेयर डिप्लेशन पढ़ाते हैं, भूमंडलीय तापन पढ़ाते हैं, ग्लोबल वार्मिंग, तो साथ में हमेशा बताते हैं ग्लोबल डीमिंग, अर्थात भूमंडलीय शीतलन। And world's right now world's biggest and most harmful disaster is climatic change. ये घिसटती हुई विश्व की सबसे बड़ी आपदा है, चूंकि ये आइस एज को लाएगी। अभी तो भूमंडलीय तापमान बढ़ रहा है तो कहते हैं global warming, but automatically that global warming brings global dimming, अर्थात ये भूमंडलीय तापन स्वयं ही भूमंडलीय शीतलन को लाता है और यह शीतलन आइस एज अर्थात हिमयुग को लाता है, जो आज से दस हज़ार पहले, दस हज़ार साल पहले, बारह हज़ार साल पहले था, आया था, जिसमें पूरे पृथ्वी के सतह का तापमान ऑलमोस्ट जीरो डिग्री या उससे कम हो जाता है, सारे ओशियंस जम जाते हैं। आप कल्पना कीजिए ना कोई जैसे ध्रुवीय प्रदेश की जिस प्रकार की परिस्थिति परिस्थितियां हैं, यानी कि जो पर्यावरणीय परिस्थितियां ध्रुवीय प्रदेश की हैं वो पूरे पृथ्वी की हो जाएगी। उस परिस्थिति में क्या मानव या मानव के विकास की जो कृषि है, उद्योग है, क्या वो सुचारू रूप से चल पाएगा? आप सोच के देखिए। तो ओवरऑल इस परिस्थिति में ये काउंट किया जाता है कि कौन से घटक प्राकृतिक कारणों से संबंधित है और कौन से घटक कृत्रिम कारणों से, यानी एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज जो मानव निर्मित कारण है। इस पर प्रश्न आया था, जिसको थर्ड पार्ट थ्री जो वीडियो था दो हज़ार उन्नीस के पीटी का है, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है। मानव निर्मित कारणों को एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज कहते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, जो ओजोन लेयर डिप्लेशन अंटार्कटिका के ऊपर हुआ था उसमें 40 से 50 परसेंट, पचास नहीं कहेंगे क्योंकि वहां पे फिर एक डाउट आने लगेगा कि प्राकृतिक कारण ही महत्वपूर्ण है क्या, 40 परसेंट कम से कम कारक वहां के ज्वालामुखियों का है। अंटार्कटिका में सात सक्रिय ज्वालामुखी हैं जो निरंतर कार्बन गैस को यानी कार्बन डाइऑक्साइड को मुक्त करते रहते हैं और वहां पर ओजोन लेयर डिप्लेशन में 40 परसेंट भूमिका अंटार्कटिका के ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी पर्वतों की है। यानी ये नेचुरल कॉजेज हो गया। साथ में कार्बन और कार्बन के ऑक्साइड्स या उसके जो बाई प्रोडक्ट्स हैं वो पृथ्वी पर भूमंडलीय तापन, भूमंडलीय शीतलन अर्थात आइस एज, आइस एज के बाद का समापन, इन सारे प्रक्रियाओं को संचालित करने में कारगर होते हैं। तो वैश्विक स्तर पे भारत मतलब यूएनओ तक ने जो गहरी कार्बन वेधशाला, इसका इंग्लिश टर्म ही आप याद रखिएगा, डीप कार्बन ऑब्जर्वेटरी का गठन करके इस बात का मूल्यांकन किया जाने लगा कि पृथ्वी के वायुमंडल में जो कार्बन, कार्बन मतलब जो भी जलता है वो कार्बन है, लोहे में भी कार्बन है, जो भी जलता है वो कार्बन है। ध्यान रखिएगा मोटा मोटी इसको समझने की प्रक्रिया में। तो ज्वालामुखी से जो भी निकलेगा वो कार्बन तो है ही है, है ना। तो जो कार्बन का स्रोत है पृथ्वी के वायुमंडल में वो कहां से है, कैसे है, ताकि अब नियंत्रित करने की बात तो इसके बाद आएगी, पहले हम उसके स्रोत को तो जानें। तो देखा यह गया कि भूगर्भ में, अर्थात ये भूपृष्ठ है, तो भूपृष्ठ और मेंटल, मेंटल से ही ज्वालामुखी आता है, ज्वालामुखी के मैग्माज आते हैं या जो भी विस्फोट होता है, मेंटल और भूपृष्ठ दोनों से होता है। तो ज्वालामुखी के स्रोत, ज्वालामुखी के द्वारा जो कार्बन या कार्बन के कई अन्य गैस, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन।
क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सब जो आते हैं, इसके अलावा मीथेन या और भी जलवाष्प आदि भी आते हैं, परंतु कार्बन जिस स्रोत से आता है प्राकृतिक स्रोतों में वो कौन-कौन सा है, इसके ऑब्जर्वेशन के लिए ये डीप कार्बन ऑब्जर्वेटरी बनाया गया। तो इसमें पृथ्वी एक ग्रीन हाउस गैस की तरह, ग्रीन मतलब पॉली हाउस की तरह है, अर्थात बाहर से अब कार्बन नहीं आएगा। हाँ, उल्कापात जब होता है तो उसके साथ जो कार्बन आएगा, लेकिन वो बहुत माइन्यूट है, zero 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 point में भी शायद काउंट वो नहीं होगा। तो अभी जो कार्बन का स्रोत है वो मेनली एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज, अर्थात जितने भी बायोफ्यूल्स हम जलाते हैं, पेट्रोल, डीजल, कोयला या प्राकृतिक गैस, इसके अलावा इवन गोबर को भी हम जलाते हैं, लकड़ी को भी हम जलाते हैं, उन सबसे कार्बन मुक्त होता है। मानव अभी अर्थात एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज जो हैं, एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज, मानव निर्मित कारक जो है या मानव सबसे बड़ा कार्बन का स्रोत बना हुआ है। लेकिन और कौन-कौन से स्रोत हैं, उसमें ज्वालामुखियों को देखा गया और भूपृष्ठ, भूपृष्ठ के अंतर्गत जो कार्बन है और साथ ही साथ जो मेंटल में कार्बन है, उन टोटल का एक एवोल्यूशन किया गया और फिर ये देखा गया कि इसका प्रभाव जो माइक्रोबायोलॉजी या बायोडाइवर्सिटी है उस पर क्या पड़ता है, यानी सूक्ष्म स्तर पर भी क्या प्रभाव पड़ता है, उसको ऑब्जर्व इसलिए किया जा रहा है क्योंकि अब यूएनओ को या यूएनईपी को, जो एनवायरमेंटल प्रोग्राम यूनाइटेड नेशन का चलता है, उनको ऐसा लगने लगा है कि जिस प्रकार से मानव की गतिविधियां तेजी से बढ़ रही हैं, हम आइस एज की ओर बहुत जल्दी बढ़ने लगेंगे, क्योंकि भूमंडलीय तापन के पश्चात जो फेज आता है वो डीमिंग का अर्थात शीतलन का आता है। इसीलिए इस संस्था के द्वारा मतलब ये प्रक्रिया यानी डीप कार्बन ऑब्जर्वेटरी को हरकत में लाया गया और ये देखा गया कि जो माइक्रोबिस, माइक्रोब्स या फिर जो अति सूक्ष्म जीवाणु तक हैं उन पर भी, या जो माइक्रो लेवल पे लघु स्तर पर भी जो जैव विविधता है उन पर भी इसका प्रभाव क्या होता है, ताकि भविष्य के उन प्रभावों का अभी से हम आकलन कर लें और उसको सुधारने के लिए कार्य, कार्य भी शुरू कर दें, वर्क भी शुरू कर दें। ठीक है, तो इस प्रक्रिया में कार्बन के इवैल्यूएशन के लिए कि कार्बन के कौन-कौन से स्रोत और सकते हैं, जैसे आप इन्वायरमेंट में कार्बन साइकिल पढ़ते हैं, नाइट्रोजन साइकिल पढ़ते हैं, या अगर आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं, एनसीईआरटी में भी ये प्रोसेस दिया हुआ है कि अभी का जो वायुमंडल है ये प्रारंभ में ही निर्मित नहीं हुआ था, अर्थात अभी का जो वायुमंडल है वो लगभग ढाई अरब साल पहले निर्मित हुआ था, जबकि पृथ्वी की उम्र चार दशमलव सात अरब साल है। पृथ्वी बीच में टकराकर टूटी भी थी, ये सब क्लास में डिस्कस किया जाता है, स्पेशली मैं तो करता ही हूँ कि किस प्रकार से लघु ग्रह से टकराई, फिर चंद्रमा का निर्माण हुआ। ओवरऑल तो जो पृथ्वी के निर्माण के साथ वायुमंडल बना था वो प्रोटो एटमॉस्फेयर था, आद्य वायुमंडल था, जो आज के वायुमंडल से काफ़ी भिन्न था। और उस वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन जो भूपृष्ठ का किण्वीकरण प्रोसेस स्टार्ट हुआ सूक्ष्म जीवाणुओं के द्वारा, तो भूपृष्ठ का नाइट्रोजन वायुमंडल में फिक्स हुआ और अभी वर्तमान वायुमंडल का निर्माण हुआ, जो जीवन के विकास के लिए बहुत प्रेरक या आधार का कार्य करता है। इसके बगैर इस प्रकार के जीवन की कल्पना नामुमकिन थी।
तो ये जो नाइट्रोजन फिक्सेशन हुआ है वायुमंडल में, ये सूक्ष्म जीवाणुओं के द्वारा हुआ है, माइक्रोब्स के द्वारा। तो ओवरऑल इस मूल्यांकन की प्रक्रिया में देखा जाने लगा, इवन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा भी बढ़ी, चूँकि कार्बन भरपूर इसमें बहुत ज़्यादा है। तो कार्बन चक्र में हम ये तो पढ़ते हैं कार्बन के सोर्सेज कौन-कौन से हैं, उसमें ज्वालामुखी को भी रखते हैं, लेकिन ओवरऑल ज्वालामुखी कितना प्रभावी हो पाता है, कितनी मात्रा उससे बढ़ रही है, और ये नेचर का प्रोसेस है, जैसे जन्म है तो मृत्यु भी होगा, ये तो प्रकृति में सब कुछ जानता है। लेकिन जो आइस एज है, आइस एज आने के बाद कल्पना कीजिए जो कृषि भूमि है लगभग समाप्त, तो हम पॉली हाउस बना करके ही, ब्लोअर लगा करके ही कृषि कार्य कर पाएंगे। तो कौन बचेगा कौन नहीं बचेगा ये तो तय है कि विश्व की नब्बे परसेंट जनसंख्या, पंचानवे परसेंट जनसंख्या समाप्ति हो जाएगी। और आइस एज एक एक लाख वर्ष या एक एक हज़ार वर्ष तक कंटिन्यू करता है कम से कम। जैसे जो अभी दस हज़ार से ग्यारह हज़ार साल पहले आइस एज आया था, बहुत डीप आइस एज नहीं था वो, लेकिन लगभग नौ सौ वर्ष तक कंटिन्यू किया, यानी मानव की कम से कम पचास पीढ़ियाँ नौ सौ वर्ष में पार हो जाएंगी और पचास पीढ़ियों तक ही इंतजार करना पड़ेगा। आइस एज खत्म होगा तो फिर से जनसंख्या का विस्फोट या उस प्रकार की प्रक्रियाएं प्रारंभ होगी। तो आइस एज या इस प्रोसेस को हम लंबा ना करें, लेकिन कम से कम जितना रोक सकते हैं उतना तो रोकें, और ख़ासकर तब जब मानव इसको बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। तो आप रिपोर्ट्स को थोड़ा ऐसे कंसेप्चुअल क्लैरिटी से पढ़ें, क्योंकि अब इन रिपोर्ट्स पे प्रश्न ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे। तो जो गहरी कार्बन वेधशाला है, ये वैश्विक अनुसंधान कार्यक्रम पृथ्वी पर कार्बन की भूमिका को, यानी कार्बन से और क्या-क्या हानियाँ हो सकती हैं, और आइस एज के लिए सबसे बड़ा जिम्मेवार कारक इस कार्बन डाइऑक्साइड को या कार्बन को ही माना जाता है। तो इसमें मेंटल तक के जो सोर्सेज हैं, सोर्सेज के तौर पे हैं कार्बन का ज्वालामुखी के रूप में, उनको भी शामिल करके इसका अध्ययन किया जाता है। साथ ही साथ यह गहरी माइक्रोबियल पारिस्थितिकी तंत्र को लोकलाइज्ड लेवल पर अर्थात क्षेत्रीय स्तर पर समझने का भी एक कार्यक्रम है, क्योंकि इसका प्रभाव क्या पड़ रहा है, जैसे कहीं ज्वालामुखी का विस्फोट ही हो रहा है तो स्थानीय स्तर पर इसका क्या प्रभाव है और ग्लोबल अर्थात वैश्विक स्तर पर इसका क्या प्रभाव है। तो वैश्विक स्तर पर इसके प्रभाव का अध्ययन करने के लिए U N F C C C या विश्व की कई अन्य अनुषंगी संस्थाएं हैं जो किसी राष्ट्र से संबंधित हैं या यू एन ओ से संबंधित हैं, तो इसने स्थानीय रूप से अर्थात लोकलाइज रूप से उसका प्रभाव क्या होगा इस पारिस्थितिकी का, उसके अध्ययन पर जोर दिया है। थोड़ा इसको डिटेल में इसलिए समझा दिए क्योंकि मुझे उम्मीद है कि इस अवधारणा पे आगे भी प्रश्न आता रहेगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक और दो, अर्थात गहरी कार्बन वेधशाला के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। ये वैसे DRISHTI के वेबसाइट पे भी इस पे मैटर हिंदी में डला हुआ है, क्योंकि जो भूगोल और आप मैगजीन है या हिंदू जो अखबार है उसमें डिटेल पर इस पर रिपोर्ट्स आए थे, तो उसी रिपोर्ट को और सरलतम भाषा में DRISHTI ने अपने वेबसाइट पर लिखवा करके पोस्ट करवा दिया है, वो भी आप पढ़ सकते हैं सोर्स के तौर पे, या फिर नेट पे भी तमाम सोर्सेज अवेलेबल हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों में ही, आप उसको पढ़िए। थोड़ा डिटेल में इसलिए चर्चा की है क्योंकि मुझे उम्मीद है कि अब इस पर्सपेक्टिव पे आगे भी प्रश्न आएगा और आता रहेगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
जो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ध्यान रखना है आपको, कौन सा सुमेलित नहीं है। और ये पहले भी मैंने कहा है कि इस प्रकार के सम्मेलनों का जो प्रमुख अभिसमय या जो निर्णय है उस पर प्रश्न आता है। एक तो वर्ष से आता है कि किस वर्ष आयोजित हुआ, ये जस्ट पार्ट सी वीडियो जो है 2019 के पीटी का है, उसमें भी मैंने एक्सप्लेन किया है कौन सा कार्यक्रम यूएनओ का या फिर यूएनडीपी का या यूएनपी का किस वर्ष आयोजित हुआ, दूसरा कहाँ आयोजित हुआ, तीसरा प्रमुख उसका उद्देश्य क्या था। इनसे प्रश्न दो तीन प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पीटी में आता है, आप इसको जरूर तैयार करें। अब देखिए, कार्टेजेना प्रोटोकॉल ये बायोसेफ्टी से था, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। कार्टोजेना प्रोटोकॉल, जो कार्टोजेना प्रोटोकॉल निर्मित किया गया था वो जैव विविधता के सेफ्टी के लिए ही था और इसमें कई प्रकार के निर्णय लिए गए, जैसे विलुप्त का भी छह अवधारणा दिया गया कि किसको हम पूर्णतः विलुप्त मानेंगे, किसको हम सुभेद्य मानेंगे, किसको हम डेंजर्स में मानेंगे या इंडेंजर्स मानेंगे। इस प्रकार की चीज़ों की वहाँ पे इसी कार्टोजेना जो बायोडाइवर्सिटी के खतरे से कंसर्न था प्रोटोकॉल, तो उसको कार्टोजेना का प्रोटोकॉल कहते हैं। तो ये सुमेलित है। स्टॉकहोम या स्टॉकहोम जो कन्वेंशन है अनवरत जैविक प्रदूषक के लिए है। जैविक प्रदूषण का मतलब हो गया जो जीवाश्म ऊर्जा के जलाने से जिस प्रकार का प्रदूषण होता है या उससे कंसर्न जो भी पॉल्यूटेंट्स हैं उन सभी के लिए स्टॉकहोम लिया गया था। और ये पॉल्यूटेंट्स के लिए ही न केवल केवल बायोफ्यूल के जलाने से किसी भी प्रकार के प्रदूषण या वायु प्रदूषण हो, जल प्रदूषण हो, विशेष तौर पर फोकस किया गया था वायु प्रदूषण पर, वो स्टॉकहोम ही था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत के लिए था 1987 में, ये भी आपको पता होगा। और जो क्योटो प्रोटोकॉल था, देखो यही सुमेलित नहीं है, जो क्योटो प्रोटोकॉल था ये बेसिकली कार्बन ट्रेडिंग या कार्बन क्रेडिट जैसे कंसेप्ट से कंसर्न था। जैसे एक होता है ना कि आप बचपन में देखे होंगे कि घर में पिताजी आए, चार भाई हैं तो चारों भाइयों को एक एक चॉकलेट दिया गया। किसी कारण से एक भाई सोया हुआ था, उसका चॉकलेट उसको नहीं मिला, लेकिन जब उसको चॉकलेट दिया जा रहा था तो दूसरे भाई ने तो छीन के या प्यार से ही भुला के उसको मान के आधा उसमें से ले खा लिया, या छीन के ही मान लीजिए खा गया, या उस भाई को मिला ही नहीं, दूसरा भी किसी और ने उसका हिस्सा किसी और ने खा लिया। तो ऑब्वियसली कम से कम माँ को, खासकर यदि छोटा बच्चा है या बेटी है या बेटा है, तो ये ध्यान रहता है कि उसके हिस्से का मतलब कंपनसेशन उसको मिलना चाहिए। तो पूरा तो नहीं मिलता लेकिन कुछ कंपनसेशन दिया जाता है। इसी प्रकार के कंपनसेशन की व्यवस्था आर्थिक विकास और पर्यावरण के सहसंयोजन से आवर कॉमन फ्यूचर के माध्यम से प्रस्तुत किया गया था ऑक्सफोर्ड प्रेस के द्वारा। और ये जो क्योटो प्रोटोकॉल था ये कार्बन ट्रेडिंग की इस प्रक्रिया से बिल्कुल संबंधित था और इसमें यही दिया गया था इस प्रक्रिया में कि ओवरऑल जो कार्बन ट्रेडिंग की अवधारणा है, मान लीजिए कोई राष्ट्र 10 वर्ग किलोमीटर में वन रखता है या उसका एरिया कुल इतना है जिसमें इतना परसेंट वन है, तो कितना कार्बन का ओमिशन अर्थात कितना कार्बन वो उद्योग से, परिवहन से मुक्त कर सकता है, उसको एक राइट दिया गया। अब मान लीजिए वो अपने आप मतलब उस राइट से 10% कम यूज करता है तो वो 10% लाभ में आ गया, जैसे क्रेडिट उसके पास मिल गया। और यदि कोई ज़्यादा कर रहा है, जो भी कोई विकसित राष्ट्र हैं, तो वो डेफिसिट में आ गए। तो प्रोसेस ये है कि जो ज़्यादा कार्बन का ओमिशन कर रहे हैं वो राष्ट्र उन राष्ट्रों के क्रेडिट को परचेज कर सकते हैं। कैसे परचेज कर सकते हैं? तो भाई किसी ने 30% ही यूज़ किया है, 70% उसका क्रेडिट है, तो उसके यहाँ विकास की योजनाओं को प्रमोट करके, जैसे रोजगार के लिए कोई उद्योग हो या कृषि के बेहतर प्रबंधन हो, वो करके, परिवहन या संचार या तकनीकी का प्रबंधन करके, जिसको आप अनुदान के तौर पर देंगे वहाँ बिजनेस कम आएगा, तो आप उसके क्रेडिट को परचेज कर सकते हैं। इस प्रक्रिया को कार्बन ट्रेडिंग कहा गया और ये क्योटो प्रोटोकॉल से ही संबंधित था। ठीक है ना। तो यहाँ पे ये ध्यान रख के चलिएगा कि ये कार्बन ट्रेडिंग से ओवरऑल संबंधित है और इसमें ट्रेडिंग या जो क्रेडिट है, ओवरऑल जो प्रक्रिया है वो जल संरक्षण से क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित नहीं था। वैसे भी जल संरक्षण जो प्रमुख समिट्स हुए हैं, कन्वेंशंस हुए हैं, उनसे कंसर्न बहुत बाद में आया। सबसे पहला प्रभाव पड़ता है वायु का। इसकी समस्या क्या है? अब पराई जलाई जाती है हरियाणा में और पंजाब में या सीमित रूप से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, और स्मॉग बनता है दिल्ली में। अब यह भी है कि भाई यमुना में पोल्यूशन हुआ तो दिल्ली में पोल्यूशन आएगा, लेकिन जल प्रदूषण का प्रभाव फिर भी नदी या उससे झील से जुड़े हुए क्षेत्रों में ही होता है, परंतु वायु प्रदूषण का प्रभाव 100, 200, 500 किलोमीटर तक हो सकता है। इसलिए वायु प्रदूषण को पहले टारगेट किया गया तुलना में जल प्रदूषण के। ठीक है, मृदा प्रदूषण और भी सीमित, मतलब जिस क्षेत्र में प्रदूषण होता है उसका प्रभाव प्रायः उसी क्षेत्र में होता है। तो जो ग्लोबली कंसर्न पहले हो सकते थे उन्हीं को ग्लोबल लेवल पे पहले टारगेट किया गया और धीरे धीरे फिर रीजनल की ओर आया गया। ठीक है, तो ये क्योटो प्रोटोकॉल आंसर है और ये कार्बन ट्रेडिंग से संबंधित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन जिनमें एक को कथन ए, ये कथन कारण का जो ट्रिक है, मैंने पहले वाले 2019 के पीटी का ही जो पहला वीडियो है उसमें डिटेल में हमने डिस्कस किया है कि एसर्शन और रीजनिंग वाले प्रश्नों को अर्थात कथन और कारण वाले प्रश्नों को बनाने की रणनीति या तकनीकी क्या होनी चाहिए, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। अब यहाँ सीधे चलते हैं प्रश्न पे। जो कथन है वो है, उष्णकटिबंधीय देशों में यानी ट्रॉपिकल रीजन्स में जो तितलियां हैं, बटरफ्लाइज की प्रजातियां सर्वाधिक संख्या में पाई जाती हैं। तितलियां कम तापमान में नहीं रह सकती। देखो, एक बात तय है कि जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं, not I am just talking about the butterflies, all the insects, जितने कीट पतंगे होते हैं उड़ने वाले, उड़ने वाले जो कीट होते हैं वो सबसे ज्यादा कहाँ होते हैं और कब होते हैं? उनका दो ऋतु होता है। पहला जो फर्स्ट उनका ऋतु होता है वो होता है वर्षा का ऋतु। वर्षा के ऋतु में इनका ब्रीडिंग यानी प्यूपा लार्वा का जो कंसेप्ट है और तेजी से इनका ब्रीडिंग से इनकी संख्या बढ़ती है, जितने भी कीट पतंगे हैं। इसलिए आप देखोगे उत्तर प्रदेश में भी या भारत के किसी भी कोने में जहां वर्षा जब ज़्यादा होती है या वर्षा होती है तो प्रारंभिक वर्षा के बाद कीट पतंग सर्वाधिक दिखते हैं और उसके बाद फिर मेढक आ जाते हैं, मतलब टर टर की आवाज़ें शुरू हो जाती हैं। या आप उत्तर प्रदेश के प्रत्येक नगर में जहाँ भी आप तैयारी करते हैं वहाँ भी आप ये देखते होंगे, है ना। लेकिन जो शीत ऋतु होती है, ऋतु परिवर्तन की प्रक्रिया में शीत ऋतु और प्लस बसंत ऋतु, बसंत शीत के जस्ट बाद आएगा, यानी फरवरी का जब बसंत पंचमी सरस्वती पूजा होती है, सरस्वती पूजा जब मनाया जाता है तो उसी दिन बसंत पंचमी होता है, अर्थात बसंत जो हिंदी का कैलेंडर है उसका पांचवा दिन बसंत पंचमी। तो बसंत पंचमी के समय फूल खूब खिलते हैं, मतलब गुलाब का जो शीत ऋतु वाले फूल होते हैं। कुछ फूल होते हैं ग्रीष्म ऋतु वाले जो गर्मी में ज़्यादा खिलते हैं, और कुछ फूल होते हैं शीत ऋतु वाले। तो शीत ऋतु में फूलों की विविधता, जैसे गेंदे से लेकर के गुलाब तक की विविधता सबसे ज़्यादा होती है इस शीत ऋतु में। और सबसे शानदार खिलता है ये जब पाला ना लगे, तो जीरो डिग्री से कम तापमान वाले में तो पाला लगे, लगेगा ही लगेगा। प्लस जितना ज़्यादा शीतलता रहती है उतनी ही शानदार ये खिलते हैं, अपना ग्रोथ करते हैं। गेंदे से लेकर के गुलाब तक और जितना भी आप डेलिया वेलिया देखेंगे सारा फूल इसी मौसम में सबसे बढ़िया खिलता है, यानी फूलों के खिलने का ये सबसे बढ़िया मौसम है। और भंवरे और साथ साथ तितलियां फूलों पे ही ज़्यादा मंडराते हैं, लेकिन आप फूलों से उसको जोड़ते हैं। बेसिकली फल भी भंवरे और तितलियों के मौसम से संबंधित होते हैं। और जैसे मधु तैयार होता है, अब आप तो चूंकि केमिकल मधु खाते हैं, जो चाहे पतंजलि का हो या किसी भी का भी हो, लेकिन जो रियल मधु का टेस्ट है, नेचुरल फ्लेवर, जामुन की ऋतु में जामुन का मधु तैयार होता है, आम की ऋतु में आम का तैयार होता है, चूंकि उसी के फल और फूल से भंवरे रस इकट्ठा करते हैं और धीरे धीरे मतलब मधुमक्खियाँ और धीरे धीरे उसको मधु में वो कन्वर्ट करते हैं। तो तितलियों का भी दो होता है, एक शीतोष्ण प्रदेश का जो शीत प्रदेश शीतल शीत ऋतु है वो, और दूसरा ग्रीष्म ऋतु। ये दोनों ही ऋतु में आप तितलियों को बहुत ज़्यादा देखेंगे। इसीलिए आप जब उत्तराखंड के फ्लोवर्स वैली में जाएंगे वहाँ भी बटरफ्लाइज की वैरायटी बहुत ज़्यादा मिलेगी।
लेकिन तापमान जैसे पाँच डिग्री से घटता है ये इनएक्टिव होने लगते हैं, यानी आप ये जहां भी बैठेंगे फिर वहीं रहेंगे, उड़ेंगे नहीं। और जैसे अप्रैल का महीना आता है, एक पूर्वी उत्तर प्रदेश में बच्चे वो धागे में बांध के उड़ाते भी कहते हैं हेलीकॉप्टर है, वो इंसेक्ट होता है, उसके चार ऐसे ही दोनों तरफ पंख होते हैं और पीछे एक पूंछ की तरह निकला रहता है, तो देखने में वो हेलीकॉप्टर की तरह ही लगता है, उसको हेलीकॉप्टर बोलते हैं। तो कई बार धागे में बांध के उड़ाते भी हैं उत्तर प्रदेश में, बिहार में, झारखंड में। ग्रामीण स्तर पर एक खेल भी होता है ये, वो भी आपको मार्च के बाद और मई के बीच में देखने शुरू हो जाएंगे, है ना, ओवरऑल। तो ये आप मान के चलिए कि जो तितलियां हैं वो ग्रीष्म प्रदेश में, अब विषुवतीय प्रदेश में तितलियां बहुत कम पाई जाएंगी, कीड़े पाए जाएंगे क्योंकि वहाँ फूल बहुत कम होता है, वृक्ष ज़्यादा पाए जाएंगे। तो ओवरऑल जो तितलियां गर्म प्रदेश है, हालांकि इसमें उसको शामिल कर सकते हैं, कम तापमान में नहीं रह सकती, कम तापमान में इनका विकास हमेशा बाधित होता है। अर्थात उत्तराखंड के फ्लोर्स वैली से भी हम तुलना करेंगे तो मैदानी प्रदेश तितलियों के लिए ज़्यादा शूटेड होगा, क्योंकि यहाँ पर तापमान गर्म भी आता है, शीतल भी आता है। यानी जो कारण है वो उसकी पुष्टि करता है, इसलिए उत्तर हो जाएगा ए। यानी इस चौंतीस नंबर प्रश्न का उत्तर होगा ए, अर्थात गर्म प्रदेशों में ही तितलियां ज़्यादा रहती हैं, इसीलिए खासकर जहाँ फूल हो फल हो, इसीलिए तितलियों की प्रजातियां की सर्वाधिक संख्या उस कटिबंधीय क्षेत्रों में पाई जाती है। ध्यान रखिएगा सर्वाधिक संख्या की बात की जा रही है, तो आर ए का सही एक्सप्लेनेशन है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। पारिस्थितिकी तंत्र में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरण से ऊर्जा की मात्रा, जैसे सिंपल है, अगर मान लीजिए ये उत्पादक हो गए, जो वनस्पति हैं उनको हम क्या कहते हैं, उत्पादक, प्रोड्यूसर्स। इसके पश्चात शाकाहारी आएंगे तो शाकाहारी, इसके पश्चात मांसाहारी यानी हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, फिर और हम लेते हैं तो सर्वोच्च मांसाहारी, टॉप कार्निवोर्स। ये एक क्रम बनता है मांसाहारी, ये एक क्रम बनता है। अब इसमें ऊर्जा का जो प्रवाह होता है ना, वो आगे की ओर हमेशा घटता जाता है, जिसे ऊर्जा प्रवाह का दस परसेंट नियम कहते हैं। ये नौ दशमलव आठ से लेकर के ग्यारह परसेंट तक घटता है, ट्रांसफर होता है, घटता नहीं, ट्रांसफर होता है। यानी यदि यहां पर हम एक हजार माने तो यहां पर हो जाएगा सौ, यहां पर हो जाएगा दस और यहां पर हो जाएगा एक, यानी ऑलमोस्ट टेन परसेंट कैलोरी आगे की ओर फूड चेन में स्थानांतरित होता है। इसको बोलते हैं ऊर्जा प्रवाह का या ऊर्जा स्थानांतरण का दस परसेंट नियम, है ना। तो ओवरऑल क्या होगा, एक पोषी स्तर से, यानी चाहे यहां से यहां काउंट करें, यहां से यहां काउंट करें। अब इस क्वेश्चन को यदि टफ बनाना होता तो कहा जाता एक पोषी स्तर से दूसरे के पश्चात तीसरे पोषी स्तर में कुल कितनी मात्रा, तो उसका एक परसेंट आएगा, चूंकि दस परसेंट होगा दूसरे में, उसका दस परसेंट यानी एक परसेंट हो जाएगा तीसरे में। एनीवे, तो इसका उत्तर हो जाएगा, अब बढ़ने का मतलब नहीं बनता, स्थिर रहने का मतलब नहीं बनता, बढ़ सकता है या घट सकता है नहीं बनता, तो घटता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा घटता है। ये ऊर्जा प्रवाह का दस परसेंट नियम से संबंधित है। ठीक है, चलते अगले प्रश्न की ओर। जो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित है? जैविक नाइट्रोजन निर्धारण यानी associate with biological nitrogen fixation. ठीक है, देखो लाल शैवाल, भूरा शैवाल, हरा शैवाल, ये होगा नीला हरा शैवाल। ये बेसिकली प्रारंभ में तो जापानी जो शैवाल की प्रजाति है, जापानी शैवाल की प्रजाति, जो कि सबसे पहले ट्रेस किया गया था, लेकिन इसके साथ साथ ये पूरा का पूरा दक्षिण पूर्वी जो चीन है, येलो सी से लेकर के जो दक्षिणी चीन सागर है, वहाँ से लेकर के पूरे उष्णकटिबंधीय प्रदेश में ही पाया जाता है। लेकिन जैविक नाइट्रोजन के निर्धारण में देखो नीला शैवाल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ध्यान रखिएगा, हरा, भूरा और लाल शैवाल की तुलना में। हरा शैवाल भी है परंतु नीला शैवाल, और नीला हरा जब मिला देते हैं तो ये अप्रोप्रिएट उत्तर बन जाता है इस प्रश्न का। तो इसका उत्तर होगा डी, नीला हरा शैवाल। ठीक है, चलते अगले प्रश्न की ओर। जो अगला प्रश्न है, धुआं स्मोक आवश्यक रूप से वायुमंडल में निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण होता है। देखो ये नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड की वजह से होता है। मुद्दा है स्मोक जो आजकल जैसे दिल्ली में जो दिसंबर 2000 नवंबर 2021 का अंतिम सप्ताह यानी 26 से 30 तक हुआ था और फिर उसको बढ़ा करके तीन चार दिन और बढ़ाया गया था। ये स्मॉग या पॉल्यूटेंट की वजह से ही दिल्ली में लॉकडाउन लगाया गया था और ये लॉकडाउन जो नवंबर के अंतिम सप्ताह में 2021 में इसी वर्ष लगाया गया था, ये कोविड की वजह से नहीं लगाया गया था, ये प्रदूषण के कारण से लगाया गया था। ये स्मोक बनता कैसे है? ये सीधे गैसों से नहीं बनता, उसके बाई प्रोडक्ट से बनता है, अर्थात ऑक्साइड से बनता है। यानी अब ध्यान रखिएगा, अब ऑक्सीजन तथा ओजोन, ओजोन का यहाँ कोई मतलब नहीं है चूंकि वो समताप मंडल में है, ओजोन तथा नाइट्रोजन ये दोनों ऐसे ही कट गया, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन। अब देखो ये दोनों अपने मूल अवस्थाओं में है। स्मॉग किससे बनेगा? जब उसके ऑक्साइड्स होंगे, यानी उसको जब आप जलाओगे उसमें से ऑक्सीजन अलग हो जाएगा, ऑक्साइड्स का निर्माण करना शुरू करेगा, इस प्रक्रिया से होगा, अर्थात उसको कंब्यूशन बोलते हैं। जब उसको आप जलाते हो हम जलाते हैं, ठीक है, कैसे जलेगा ये? तो नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड्स, ये कैसे होगा? जैसे हम मान लो पेट्रोल या डीजल या नेचुरल गैस या इवन गोबर या लकड़ी, ये सब तो बायोफ्यूल ही है ना। और हमारे बॉडी में जो प्रोटीन है, प्रोटीन कैसे मापा जाता है? नाइट्रोजन से, बिकॉज नाइट्रोजन ही कन्वर्ट करता है प्रोटीन में। तो हमारे बॉडी का जो मेन हिस्सा है, जल के बाद तो प्रोटीन ही हम काउंट करेंगे। तो ये वनस्पतियों में भी होता है। इवन जो वनस्पति के या खेती में जो पौधे का तना तैयार होता है उसमें सबसे प्रमुख मात्रा नाइट्रोजन की ही होती है, जिसको खड़ी फसल या बायोमास कहते हैं इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में। तो ये सब में तो भाई नाइट्रोजन होगा ही होगा, और जब भी ये जलेगा तो नाइट्रोजन या सल्फर के ऑक्साइड्स बनेंगे, और ये ऑक्साइड्स ही ऑक्साइड्स ही स्मॉग का निर्माण करते हैं, जो सतह के निकट हो जाता है, दृश्यता के साथ साथ जो सांस के साथ अंदर जाता है, लंग्स को सबसे ज़्यादा दुष्प्रभावित करता है, उसी बोलते हैं स्मॉग, है ना। तो ओवरऑल ये नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड से बनता है। जब भी जलाएंगे किसी हम चीज़ को, जैसे देखोगे आप कि स्पेशली जब खरीफ का फसल कटता है, यानी दिवाली के आसपास है, तो दिवाली से थोड़ी समस्या होती है। मूलतः यह दिवाली से ज़्यादा समस्या, बड़ी समस्या है पिराई जलाने से। हरियाणा और पंजाब के किसान, चूँकि पॉलिटिकल पार्टीज भी चुप रहती हैं, चूँकि चुनाव का मुद्दा हो जाता है, और हमारे जो निवर्तमान प्रधान मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, वो भी पूरी तरह से चुनाव से जुड़ करके ही कार्य कर रहे हैं। मतलब जो भी कार्यक्रम चल रहा है, अन्य चुनाव पॉलिटिकल पार्टीज भी कर रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन जनहित में यदि आप कार्य करते हैं तो निसंदेह जनता फिर आपको चुनती भी है। तो पिराई जलाने के वजह से जो जलने से जो ऑक्साइड्स बनेगा, वही स्मॉग का निर्माण दिल्ली महानगर के आंतरिक भाग में भी करता है, ठीक है। उसमें भी केवल पिराई नहीं है, खासकर जो बायोफ्यूल्स हैं, चूँकि नगरीय और महानगरीय प्रदूषण के 80% जो कारण हैं वो होते हैं परिवहन के साधनों के अंतर्गत जिस फ्यूल का हम यूज़ करते हैं उससे संबंधित। हाँ, पिराई इसको बहुत तेज़ी से बढ़ा देता है चूँकि इकाई को आता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड, ठीक है। चलते अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें दुर्लभ उपलब्धि के लिए वैश्विक 500 पुरस्कार, वैश्विक 500 पुरस्कार दिया जाता है? तो ये वैश्विक 500 पुरस्कार कौन देता है, सबसे पहले तो यह जानना चाहिए। तो यूएनईपी जो है, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम, ये यूएनईपी यूएन। अब इसमें ध्यान आप एक बात जरूर रखना कि ये प्रश्न है वैश्विक 500 और इन्वायरमेंट के कंसर्न में चल रहा है, तो कुछ चीज़ें मनोवैज्ञानिक स्तर पर भी बन जाती हैं। तो ये जीन संरक्षण से तो कोई मतलब ही नहीं है, पर्यावरण संरक्षण से कंसर्न हो जाएगा। अब इसका उत्तर कैसे मिलेगा, अर्थात बी इसका उत्तर हो जाएगा। प्रदूषण नियंत्रण भी हो सकता था, ये क्यों होगा? तो यूएनईपी जो है, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम, ये निजी तौर पर, निजी या जो संस्थागत चीजें हैं, संस्थागत, लेकिन सरकार को यहाँ पे मतलब एनजीओ आप ले सकते हो, कोई एनजीओ वैसा हो सकता है, कई एनजीओ ने भी ऐसा कार्य किया है। तो निजी या संस्थागत स्तर पर पर्यावरण संरक्षण का जो कार्य करने वाले लोग हैं हेतु यह पुरस्कार दिया जाता है, वैश्विक 500, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण के लिए। तो कई ऐसे एनजीओज हैं या कई ऐसे लोग हैं जो ये नोबेल प्राइज से भी कंसर्न होता है, ध्यान रखिएगा आप। लेकिन स्पेशली जो वैश्विक 500 है उसमें जो अमाउंट या सर्टिफिकेशन होता है वो इसी के लिए होता है, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं, जैसे आप मेधा पाटेकर जी को ही लीजिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए वो कार्य कर रही हैं। हालांकि आप सुनिएगा तो पता चलेगा बांध की ऊंचाई के लिए, क्योंकि वहाँ पर जैव विविधता का विस्थापन होता है मानव के साथ साथ, या जो उत्तराखंड का बहुगुणा जी का चिपको आंदोलन था, या अभी जो जरदारी जी ने चलाया था बीज बचाओ आंदोलन, उत्तराखंड में ही चला था ये। तो बीज बचाओ आंदोलन भी पर्यावरण संरक्षण के लिए ही चलाया गया था कि पर्यावरण के लैंडफॉर्म्स में जिस प्रकार का परिवर्तन आ रहा है, खासकर मिट्टी में जिस प्रकार का परिवर्तन आ रहा है रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक के प्रयोग से, उस प्रक्रिया को रोकने के लिए जो कई चिंतक हैं, कार्यकर्ता हैं, सामाजिक कार्यकर्ता उत्तराखंड के, उन्होंने बीज बचाओ आंदोलन शुरू किया। तो यह ये चिपको और जो सरदार सरोवर परियोजना था, ये सब तो पुराना हुआ। अब बीज बचाओ आंदोलन प्लस उसके पर्सपेक्टिव्स को इसको भारतवर्ष में फैलाने की आवश्यकता है। तो ओवरऑल थोड़ा सा इसके प्रति आप अवेयरनेस रखिए, और ये उस मनोविज्ञान से भी कुछ हद तक संबंधित तो हो ही सकता है, ठीक है, क्योंकि पुरस्कार पर प्रदूषण नियंत्रण के लिए निजी और एनजीओ को नहीं दिया जाता, ठीक है, ये दिया जाता है, दिया जा सकता है, मतलब आप अगर गेस करेंगे तो, तो पर्यावरण संरक्षण ही इसमें अप्रोप्रिएट ऑप्शन है। चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। जो अगला प्रश्न है उनचालीस, भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है। अब देखिए, सबसे अधिक जैव विविधता क्षेत्रों में अंडमान निकोबार भी आ सकता है, और अंडमान निकोबार पश्चिमी घाट के पश्चिमी भाग से ज़्यादा संपन्न है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि अंडमान निकोबार में विषुवतीय प्रकार के स्पष्ट वन मिलते हैं जो पश्चिमी घाट के पूरे पश्चिमी भाग में नहीं मिलते। हालांकि पश्चिमी घाट के पश्चिमी भाग में 200 सीएम वार्षिक वर्षा होती है, इसलिए वहां पर जैव विविधता पर्याप्त है, ज़्यादा है। लेकिन केरला के साइलेंट वैली के अलावा जो अन्य उत्तर के क्षेत्र हैं, कर्नाटक के जो काली नदी का घाटी है या जो काली जलप्रपात है, कालागढ़ या काली टाइगर रिजर्व है, उसके आगे चलते हैं गोवा में, उसके आगे चलते हैं महाराष्ट्र में, तो पर्यटन या टूरिज्म की वजह से काफ़ी हद तक वो दुष्प्रभावित भी हुए हैं और वहाँ पर उतनी गहनता नहीं है जितनी गहनता अंडमान निकोबार में है।
575 से तो अधिक द्वीप हैं, 600 के आसपास मान लीजिए, लेकिन आपको जानकर घोर आश्चर्य होगा निन्यानवे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है अंडमान निकोबार में, यानी लगभग 4-5 द्वीपों में से एक पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है या कोई बायोस्फीयर रिजर्व है। आप सोचिए कितना धनी और संपन्न क्षेत्र होगा वो, है ना। लेकिन हमें चुनना होता है हमेशा उपलब्ध ऑप्शंस में से। तो भारत के सबसे अधिक जैव विविधता में गंगा का मैदान में तो काट कूट करके सब नाश ही कर दिया गया, खेती ही होता है। ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय तो बिल्कुल नेकेड है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, कैलाश, ये बिल्कुल नेकेड है, आइसी है, मतलब वन संसाधन से बहुत रहित हैं ये। तो ये तो नहीं होगा, इसको हमने काटा है, ये बेचारे पहले से समाप्त हैं। और मध्यवर्ती भारत जो पठारी भारत है, यहाँ भी कृषि और साथ साथ खनन और उद्योग, यानी खनन, उद्योग और कृषि, इसके लिए यहाँ भी वनों का विनाश हुआ और यहाँ वन बहुत सघन थे भी नहीं, यहाँ कृषि कारण से हुआ। तो जो पश्चिमी घाट है वो अभी भी सेफेस्ट ऑप्शन है और इस ऑप्शन में विद्यार्थियों को जो हल्का भी पढ़े हैं या थोड़ा अनुभव है वो इस प्रश्न के उत्तर को आराम से निकाल लेंगे। ये टफ तब हो जाता इसमें अंडमान निकोबार हो जाता या पूर्वोत्तर भारत की पहाड़ियाँ भी आ जाती या इसमें मेघालय का ऑप्शन आ जाता, तब आपके लिए चयन करना थोड़ा मुश्किल हो सकता था। चलते अगले प्रश्न की ओर। चालीसवां प्रश्न है ये, यही अंतिम प्रश्न है इस 2019 के प्रारंभिक परीक्षा के जो कुल 40 प्रश्न थे उसका चौथे वीडियो का ये अंतिम प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सतत विकास के लक्ष्यों, सतत विकास अर्थात सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऑब्जेक्टिव्स के कार्यान्वयन के लिए एक नोडल संस्था है? देखो, नोडल संस्था का मतलब होता है वे संस्थाएं जो उसको क्रियान्वित करती हैं, नीति भी बनाती हैं और क्रियान्वित भी करती हैं या क्रियान्वयन में सहयोग करती हैं, उनको हम कहते हैं नोडल संस्थाएं। ठीक है, जैसे गवर्नेंस, सुशासन या अभिशासन कहेंगे इसको। वर्ल्ड बैंक वैश्विक स्तर पे अभिशासन की एक नोडल संस्था है, क्योंकि वर्ल्ड बैंक का एक प्रयास है कि सरकार के साथ साथ अर्थात प्रशासन की प्रक्रिया में शासन की प्रक्रिया को जोड़ा जाए, इसीलिए वर्ल्ड बैंक जो भी फंडिंग करती है अनुदान के तौर पर, उसमें एनजीओज की भूमिकाओं को मानव के यानी वहाँ के नागरिकों की सहभागिता के सुनिश्चितता के साथ जोड़कर देखती है। इसलिए वर्ल्ड बैंक को सबसे बड़ा गवर्नेंस का नोडल एजेंसी कहते हैं। नोडल एजेंसी क्या होता है? जो नीति के निर्माण के प्रक्रिया से लेकर के उसके क्रियान्वयन में नीतियां बनाए, फंड दे, सहयोग दे या खुद भी कार्य करे। ठीक है, तो भारत में इस प्रकार की नोडल एजेंसी में अब देखो योजना आयोग तो है ही नहीं, विनिवेश विनिवेश आयोग जो है वो पूंजी निकालने के संरचनात्मक प्रक्रिया संबंधित है। अर्थात अगर कोई भी रुग्ण औद्योगिक केंद्र है या रुग्ण उद्योग है तो उसमें जो सरकार का पब्लिक सेक्टर का पैसा लगा हुआ है उस पैसे का विनिवेश परसेंटेज में कितना होगा, कैसे होगा, उसको विनिवेश आयोग देखता है, तो ये भी नहीं होगा। वित्त आयोग इससे सीधे संबंधित नहीं है, उत्तर हो जाएगा नीति आयोग।
चूंकि पहले यह कार्य योजना आयोग करता था, निवर्तमान प्रधानमंत्री जी ने गवर्नेंस और गुड गवर्नेंस की प्रक्रिया को बढ़ाने के लिए योजना आयोग की जगह नीति आयोग को ले लिया, नीति आयोग का निर्माण किया और पंचवर्षीय योजनाओं की जगह अब तीन वर्षीय योजनाओं का निर्माण प्रक्रिया शुरू हो गया। इस सरकार की डायनेमिज्म देखेंगे, गत्यात्मकता और सबसे बड़ी बात है व्यवहारिकता, और अभी निवर्तमान प्रधानमंत्री जी के पॉपुलैरिटी को देखें तो सब आपस में जुड़े और गुथे हुए दिखते हैं। तो ओवरऑल सतत विकास के लक्ष्यों के क्रियान्वयन के लिए या कार्यान्वयन के लिए नोडल संस्था नीति आयोग है। ये नीति आयोग राज्यों को भी, राज्यों के परियोजनाओं में, राज्यों के परियोजनाओं में जो दिशा निर्देश है, दिशा निर्देश एवं जो वित्त की व्यवस्था है, वित्त की व्यवस्था ये करती है। और खास करके देखो, मैंने बताया था कि आवर कॉमन फ्यूचर से ये बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि विकास और पर्यावरण अलग-अलग नहीं है, एक ही है। वही जो कोटेशन मैंने यूज़ किया था, शक्तिमान ही गंगाधर है या गंगाधर ही शक्तिमान है। तो इसलिए क्योंकि क्षरण होता है तो लॉसेज आएगा, उसको ठीक करने में अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा हमें खर्च करना पड़ेगा, तो समृद्धि पे हमें जितना दिखा उससे वास्तविक समृद्धि कम हो जाएगी। और ये डिबेट भी एक चलता रहता है, इसलिए पोषणीय विकास को हम फेवर करते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा नीति आयोग। और यही था 2019 अर्थात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के 2019 प्रारंभिक परीक्षा के चौथे वीडियो का अंतिम प्रश्न। तो इस प्रकार ये पूरा का पूरा 2019 प्रारंभिक परीक्षा का चारों वीडियो पूरा हुआ। हमने यही प्रयास किया है, या टीम DRISHTI का यही प्रयास है कि वे विद्यार्थी जो DRISHTI के केंद्र पर किसी कारण से क्लास नहीं कर सके या कोविड नाइन्टीन की वजह से घर में हैं या रणनीतिक तौर पे एक बेहतर ऊर्जा और दक्षता के साथ तैयारी तो कर रहे हैं परंतु उन तक वो रणनीति है ही नहीं, उनको समझ में भी नहीं आया है, उनको पहुंचाया जाए, बताया जाए कि प्रश्नों का चयन जो पीसीएस या लोक सेवा आयोग करते हैं, इवन UPSC भी, उसका आधार या क्षेत्र क्या होता है, किस प्रकार चुनते हैं और स्मार्ट वर्क के साथ कैसे अपने समझ को आप उसके स्रोत तक आप सुनिश्चित कर सकते हैं जिससे आपका रिजल्ट भी सुनिश्चित हो सके। तो इस प्रकार ये चौथा वीडियो भी समाप्त हुआ। धन्यवाद एंड ऑल द बेस्ट. मिलते हैं अगले वीडियो में।